Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं हिंदी में एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है संधि। संधि को आज हम देखेंगे। इससे पहले भी हमने हिंदी का लगभग सिलेबस कंप्लीट होने वाला है। अगर आपने और वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा, बहुत सारे टॉपिक हैं जो हमने क्लियर कर रखे हैं। ठीक है, तो आज हम देख ले देख लेते हैं बिना टाइम वेस्ट करें संधि को। देखिए, संधि का मतलब क्या होता है? ज्वाइनिंग होता है, मेल होता है। ठीक है, किन्हीं दो शब्दों के मेल से जो नया शब्द बनता है वो क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। ठीक है, और अगर हम इसको और तरीके से अच्छे से समझें तो जो दो समीपवर्ती ध्वनियाँ होती हैं या वर्ण होता है, उनके मेल से जो परिवर्तन, जो चेंज होता है, उसे ही संधि कहा जाता है। ठीक है, अब मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें पहले बहुत बेसिक तरीके से बोलूँगी, आप लोगों को मतलब आगे जाके नहीं बोलूँगी, पहले एक दो एग्जाम्पल में ही ऐसी चीज़ें बोलूँगी। ठीक है, जैसे हमने कहा कि भाषा में अनेक ऐसे शब्द होते हैं जिनमें ध्वनियाँ परस्पर मिलकर एक हो जाती हैं। ठीक है, और उससे एक नया शब्द बन जाता है या नया एक परिवर्तन हो जाता है। जैसे मैंने कहा आपके पास यहाँ पे एग्जाम्पल सदा एक वर्ड लिखा और दूसरा क्या लिखा मैंने, एव। ठीक है, तो सदा का आ आ जाएगा, यानी जो पहला शब्द है इसका अंतिम क्या आ रहा है, आ आ रहा है, और जो दूसरा शब्द है इसका प्रथम जो वो है वो क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। तो इन दोनों के मिलने से क्या बन जा रहा है, ए बन जा रहा है। ठीक है, तो क्या बन जाएगा इन दोनों के मिल से, इस शब्द को अगर हम बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, सदैव, सदैव बन जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप क्या देख रहे हैं कि दोनों में क्या हुआ है, मेल हुआ है। ठीक है, परस्पर मिले हैं, आ और ए और ए बना है, और जब हमने सदा और ए को मिलाया तो सदैव बन गया। ठीक है, ये चीज समझ में आए, तो इसे ही क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। ठीक है, अब हम एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। हमने कहा महाधन आत्मा महात्मा बना। ठीक है, तो अब हम इसमें वर्णों को देखते हैं कि किस वर्ण को मिला करके और क्या परिवर्तन होगा। जैसे हमने महा पहला शब्द है इसका आ, और आत्मा दूसरा शब्द है इसका पहला वर्ण निकाला वो भी आ है, और दोनों आ मिलेंगे तो क्या बनेगा, आ ही बनेगा, और क्या हो जाएगा, महाधन आत्मा महात्मा हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या है, संधि है। कुल मिलाकर आप ये समझेंगे कि किसी शब्द में दो ध्वनियों को परस्पर मेल ही क्या कहलाता है, संधि कहलाता है। ठीक है, अब आप देखिए क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, हम उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे पढ़ेंगे इसे। संधि के भेद, ठीक है, मेन पूछा गया है संधि के भेद। संधि के भेद कितने होते हैं, तीन भेद होते हैं संधि के। कौन कौन से, एक है स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि और तीसरा विसर्ग संधि। ठीक है, अब हम इसमें पहले एग्जाम्पल देखेंगे, फिर इसकी डेफिनेशन को, परिभाषा को समझेंगे। मैंने एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है देवालय, ठीक है। तो अगर हम इसका सन्धि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? देवधन आलय, ठीक है। अब बार बार नहीं बोलूंगी मैं कि पहले का आखिरी दूसरे का, तो ये क्या हो जाएगा? अधन आ, तो क्या बन जाएगा? दीर्घ आ बन जाएगा, ठीक है। तो क्या बन रहा है? देवालय हो जा रहा है। अब इसमें जो भी हो रहा है उसका हमारा मेन इंटेंशन यहाँ पे क्या है? परिभाषा को समझने का कि स्वर संधि होती क्या है। स्वर संधि क्या होती है? जब दोनों स्वरों का मेल हो, अ भी क्या है? स्वर है, और आ भी क्या है? स्वर है, ये दोनों मिल रहे हैं तो क्या कहलाएंगे? वो स्वर संधि कहलाएंगे, ठीक है। जो परिवर्तन लाएंगे, चेंज लाएंगे, और उससे एक नया शब्द बनेगा, नया वर्ण बनेगा, ठीक है। ये है स्वर संधि। इसके बाद आ जाते हैं व्यंजन संधि। व्यंजन संधि स्वरों के अलावा जो शब्द होते और वर्ण होते हैं वो क्या कहलाते हैं? व्यंजन कहलाते हैं। तो जब दो व्यंजन आपस में मिलेंगे उन्हें क्या कहेंगे? व्यंजन संधि कहलाएंगे। वैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल है दिग्गज। तो दिग्गज को अगर हम तोड़ेंगे तो कैसे होगा? ये अलग करेंगे तो दिग धन गज, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? दिग्गज हो जाएगा, ठीक है। सॉरी, क धन ग, तो दोनों क्या मिल रहे हैं यहाँ पे? व्यंजन मिल रहे हैं, ठीक है, तो व्यंजन संधि हो जाएगी ये। अब आ जाती है विसर्ग संधि। विसर्ग संधि का उदाहरण लिखा है हमने मनोयोग। तो मनोयोग को अगर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? मनः धन योग। यानी विसर्ग संधि की परिभाषा क्या हो जाएगी कि जब विसर्ग और कोई व्यंजन या कोई भी और उसमें वर्ण मिलता है तो क्या कहलाता है? वो विसर्ग संधि कहलाता है। लेकिन शर्त क्या है कि उसमें क्या होना चाहिए? विसर्ग भी मिलना चाहिए, तभी विसर्ग संधि होगी, ठीक है। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? संधि का विच्छेद करना पड़ेगा, यानी जिनसे संधि बनी है उनको तोड़ के आपको देखना पड़ेगा किससे वो संधि बनी है। उसके बाद आप उससे वर्ण निकालेंगे और तब बताएंगे कि इसमें विसर्ग है, इसमें व्यंजन है, इसमें स्वर है, और उसके भेदों को आप समझ पाएंगे, ठीक है। चलिए अब जरा यहाँ पे तीन चार और उदाहरण हैं, हम समझ लेते हैं। हमने कहा है महाधन ईश, ठीक है। तो अगर हम सीधे इसको थोड़ा सा डिटेल से जाएंगे तो आ धन क्या हो जाएगा इसमें? ईश का ई हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा? महेश बन जाएगा, ठीक है। हमने कहा हिम धन आलय, तो हिम अ धन आ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? हिमालय, ठीक है। बड़ा आ बन रहा है ना इससे, ये तो आप समझ ही रहे हैं। इक्वल टू कर लूंगी मैं इसको, तो इसमें क्या बन रहा है? ए बन रहा है, ठीक है। तो ये भी स्वर बना, ये भी स्वर बना, तो इन दोनों में क्या हो गया? स्वर संधि। अभी मैं स्वर संधि के भेद नहीं बता रही हूँ, केवल बता रही हूँ कि स्वर मिल रहे हैं, कौन से स्वर ये नहीं बोला है। स्वर संधि, इनमें स्वर आ रहा है, ठीक है। हमने कहा जगत धननाथ, ठीक है, त हलंत लगाए तो क्या है ये, जब इसमें अ लगेगा तब पूरा क्या बनेगा, ये व्यंजन बनेगा ना, तो अभी क्या है ये त है, ठीक है। धन न, तो क्या बन जाएगा, जगन्नाथ, ठीक है। तो ये कौन सी संधि हो जाएगी, व्यंजन संधि, क्योंकि इसमें क्या मिल रहा है, व्यंजनों का मेल हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है निह धन चल, ठीक है, इसमें क्या है, निह धन चल, तो क्या हो जाएगा, निश्चल, ठीक है। और पता चल रहा है विसर्ग के बाद क्या आ रखा है, वर्ण च वर्ण आ रखा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, विसर्ग संधि हो जाएगी। तो ठीक है, ये हो गया महाधन ईस महेश, ठीक है, ध्यान रखना है हमेशा एक मात्रा, ठीक है। हिमधन आलय हिमालय हो गया, ठीक है, स्वर संधि। जगत धन नाथ जगन्नाथ हो गया, व्यंजन संधि, और निश्चल हो गया विसर्ग संधि, निधन चल, ठीक है। तो ये संधियां आपने देख ली। अब मेन क्वेश्चन कहाँ से पुटअप होते हैं, स्वर संधि के जो भेद होते हैं वहां से क्वेश्चन पुटअप होते हैं, ठीक है। अभी तक तो मैंने आपको तीन संधियां बताई, स्वर, व्यंजन और विसर्ग, और इसको आप इजीली पहचान लोगे कि किसमें कौन सी संधि है, उसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। और हमारे सिलेबस में भी क्या है, स्वर संधि के भेद हैं मेनली, ठीक है। तो स्वर संधि के भेद जो होते हैं वो पांच भेद होते हैं, इसे याद करिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। और पांचों के नाम ऐसे ही आप सिस्टमेटिक याद करेंगे, क्रम से याद करेंगे। पहली स्वर संधि कौन सी है, दीर्घ संधि, दूसरी है गुण संधि, तीसरी है वृद्धि संधि, चौथी है यण संधि और पांचवी है अयादि संधि, ठीक है। दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण, अयादि, ये पांच हो गई। और अब हम इन पांचों को समझेंगे, ठीक है, कि किसमें क्या वर्ण यूज होते हैं, उसके बाद क्या परिवर्तन होता है, और जब क्वेश्चन आएंगे आप कैसे करोगे, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे दीर्घ संधि की, और इनमें मैं आपको वो भी बताऊंगी कि आप कैसे इजीली समझ पाओगे। दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, जो भी चीज़ इसमें बड़ी होगी। और जब संधि दीर्घ संधि है तो कौन सी संधि है, भेद क्या है इसका, स्वर संधि का भेद है ना ये, तो दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। तो यानी इसमें जो ध्वनियाँ, जो वर्ण मिलेंगे वो क्या मिलेंगे, वर्ण स्वर ही मिलेंगे, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा आपको। इसके बाद हमने कहा, हम इसकी डेफिनेशन नहीं पढ़ेंगे, मैं आपको बहुत सिंपल से बता रही हूँ कि जब ह्रस्व या दीर्घ लिखा है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ऐसे बोल रही हूँ छोटा आ और बड़ा आ ऐसे करके, ठीक है, जबकि ऐसा नहीं होता है, अ आ होता है पूरा, ठीक है। तो अब आप देखिए कि जब बड़ा आ, बड़ी ई या बड़ा ऊ, ठीक है, बने इससे, इन वर्णों से, यानी वो कैसे भी बन सकते हैं। जैसे हमने कहा अ धन आ, तो बनेगा क्या, आ बनेगा, ठीक है। हमने कहा अ धन अ, तो भी क्या बनेगा, आ बनेगा, है ना। हमने कहा ई धन ई, तो क्या बनेगा? ई बनेगा। वैसे ही हमने ई धन ई कहा तो भी ई बनेगा। समझ रहे हैं बात को? हमने कहा उ धन उ, तो क्या बनेगा? उ बनेगा, ठीक है। वैसे ही छोटा उ छोटा उ बन के उ बनेगा। तो कुल मिला के यहाँ पे ये है कि जब भी कोई वर्ण मिले, ठीक है, और वो कौन कौन से वर्ण मिलेंगे? केवल आ के, ई के और उ के। ये जब वर्ण मिलेंगे और इनसे जो परिवर्तन होगा, और क्या परिवर्तन होगा कि उनके मिलने से दीर्घ आ यानी बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ी ऊ बन जाते हैं, तो वो दीर्घ संधि कहलाते हैं, ठीक है। बस इतना याद रखना है। दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, और इसमें तीन जो स्वर हैं वो दीर्घ हो जाएंगे तो उसमें दीर्घ संधि हो जाएगी, आ, ई और उ, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैंने कहा धर्म धन अर्थ, धर्मार्थ कहा, ठीक है। तो एक दो एग्जाम्पल सिखा रही हूँ मैं। धर्म धन अ, तो इससे भी क्या बन रहा है? आ बन रहा है, ठीक है। तो धर्मार्थ हो गया। हमने कहा महाधन आत्मा, तो क्या हो जाएगा? महात्मा। और हुआ कैसे? ठीक है, आ धन महात्मा, ठीक है। बार बार नहीं लिखूंगी मैं, ये बहुत इजी है, इतना बड़ा वो नहीं है कि हम इसे समझ ना पाए। हमने कहा गिरी धन ईस, आप भी साथ साथ करते रहो, ठीक है, बोलते रहो। गिरी धन ईस, तो क्या हो जाएगा? गिरीश, ठीक है, बड़ी ई बनेगी। हमने कहा योगी धन ईश्वर, तो क्या हो जाएगा? योगीश्वर, ठीक है, बड़ी ई। भानु धन उदय, तो क्या हो जाएगा? भानुदय। तो यहाँ पे क्या आया? छोटा ऊ धन छोटा ऊ, और क्या बना? बड़ा ऊ, भानुदय। हमने कहा सर उर्मी, ठीक है, सरयुर्मी, ठीक है, तो बड़ा ऊ धन बड़ा ऊ, और क्या बनेगा? बड़ा ऊ बनेगा, दीर्घ बन रहा है, तो क्या आ जाएगा? सरउर्मी, ठीक है। तो अब आप देखिए बड़ा आ, यहाँ पे आ रही है बड़ी ई और बड़ा ऊ, तो आपको मेन फोकस इसी पे करना है कि जब दो वर्ण मिले, चाहे छोटे हों या बड़े हों, उनसे जब आ, ई और उ मिले, उ बने, तो वो दीर्घ संधि कहलाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया? नहीं समझ में आया एक दो बार और सुनिएगा, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं गुण संधि को, ठीक है। गुण संधि जो है बहुत इजी है समझनी। इसमें आप ध्यान से देखिएगा, जब अ और आ स्वरों के बाद, ध्यान रखिएगा, हाँ, किन स्वरों की हम बात कर रहे हैं, जब अ और आ के बाद छोटा या बड़ा ई और उ आए, ठीक है, क्या इसके अलावा ई, ठीक है।
उ आए तो क्या हो जाता है वो ए, ओ और अर हो जाता है, ठीक है। इसे याद रखेंगे आप लोग। कैसे अब हम देख लेते हैं, जैसे हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैंने कहा अ धन ई, तो ये भी क्या बनेगा, ए बनेगा। मैंने कहा आ धन ई, तो भी क्या बनेगा, ये ए बनेगा, ठीक है। तो ये देखिए आ रहा है ना स्वरों के बाद, इनके बाद ई में आए। अगर हमने कहा अ धन उ तो क्या बनेगा, ओ बनेगा। वैसे ही मैं कहूँ बड़ा आ धन उ बना तो ओ आ जाएगा। अब हमने कहा जैसे अ धन री, तो क्या बन जाएगा, अर बन जाएगा, ठीक है। वैसे ही बड़ा आ और री, बड़ा आ बोल रही मैं हैं ताकि आप लोग समझ सको इसको, ठीक है। अर हो जाएगा ये भी। तो कुल मिला के अगर आप देखोगे तो गुण संधि में अ और आ के बाद बड़ा ई, छोटा ई, छोटा उ और छोटा बड़ा उ आए और री आए तो मिलकर ये क्या बनेंगे, ए, ओ और अर बनेंगे। उन सब में क्या हो जाएगी, गुण संधि हो जाएगी। कुल मिला के अगर आप देखेंगे जिनमें ए की मात्रा, ए से एडी, जब ए से एडी की मात्रा कहीं पे लगाते हैं तो एक लगाते हैं ना डंडी, और ऐसे एनक में दो डंडियां लगाते हैं। तो अभी हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम एक डंडी की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ से ओ से ओखली वाली, ओ वाला जो भी शब्द होंगे वो क्या होंगे, गुण संधि, और जिसमें अर आएगा वो क्या हो जाएगा, गुण संधि। एग्जाम्पल में देख लेते हैं, ठीक है। जैसे हमने कहा नर धन इंद्र, तो क्या हो जाएगा, नरेंद्र, ठीक है। अब बार बार नहीं बोलूंगी मैं, इसका अ इसका ई, ठीक है। नरेंद्र हो गया। कमल का, कमल धन ईश क्या हो जाएगा, कमलेश, ठीक है। पर धन उपकार, परोपकार, ठीक है। नेक्स्ट है जल धन उर्मी, तो क्या हो जाएगा, जलोर्मी। वैसे ही देव धन ऋषि, अर आएगा ना, तो क्या हो जाएगा, देवर्षि, ठीक है। महाधन ऋषि, महर्षि। हमने कहा महाधन उत्सव, महोत्सव, ठीक है। अब इसको यहाँ पे समझते हैं। देखो ए की मात्रा, ए बना है ना ये दो वर्णों के मेल से, ए यहाँ पे ओ हो जाएगा, तो कुल मिला के ए, ए की मात्रा और ओ की मात्रा, ठीक है, और इसके साथ अर आ जाए तो ये सब क्या होते हैं, गुण संधि होते हैं। और आप अप्लाई करके देख लीजिएगा, किसी भी उदाहरण में फिट बैठेगा ये, ठीक है। लेकिन इसकी शर्त क्या होनी चाहिए कि ये किन वर्णों के मेल से बने हैं, ये भी बहुत डिपेंड करता है। एक ही मात्रा तो बहुत सारे शब्दों में होगी, लेकिन वो वर्ण कौन से मिल के बने हैं ये डिपेंड करता है। तो हो गया गुण संधि। अब हम देख लेते हैं वृद्धि संधि को। देखिए हमने जैसे दीर्घ संधि देखी थी, अब हम देख रहे हैं वृद्धि संधि। तो पहला क्वेश्चन तो यही हो जाता है कि दीर्घ मतलब भी बड़ा होता है, वृद्धि मतलब भी बड़ा होता है, ठीक है। दोनों का इन, वो हम देखेंगे अगर भाव तो बड़े से मतलब है। तो वहां पे जब हमने दीर्घ देखा था तो दीर्घ में हमने क्या देखा था, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़े ऊ की हमने बात की थी। इनसे मिलके जो ये वर्ण बन रहे थे ये दीर्घ संधि थे, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं, ये तो उधर हो गया, अब हम बात कर रहे हैं वृद्धि संधि की। वृद्धि संधि में देखिए बहुत इजी है, जब अ और अ के बाद, ठीक है, इन दोनों के बाद केवल ये दो चीजें आए, ए और ए आए, ओ औ आए, तो क्या बनेगा, ए बनेगा, ऐसे ऐनक वाला, ठीक है, ओ से औ से औरत वाला। यानी किसी भी शब्द में अगर दो मात्राएं और ये वाला आ जाए, मात्राएं तो सबको पता है ना, तो वो क्या संधि हो जाएगी, वृद्धि संधि हो जाएगी, ठीक है। कैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, एक धन एक, एक एक, क्योंकि हमने क्या कहा, अ धन ए मिलके क्या बन रहे हैं, ए बना रहे हैं, ठीक है। वैसे ही मत धन एक, तो क्या हो जाएगा, मतैक, मतैक किया सॉरी, ठीक है। सदा धन एव, सदैव, ठीक है। जल धन औषधि, जलौषधि। महाधन ओजस्वी, तो क्या हो जाएगा, महोजस्वी, ठीक है। और औ क्या हो जाएगा, औ की मात्रा इसमें। तो आपको समझ में आया, औ की मात्रा, ए की मात्रा, ये सब क्या है, वृद्धि संधि, ठीक है। तो वृद्धि संधि में केवल इन दो की, इन दो बड़े जो वर्ण हैं इनके बारे में बोला गया है, जबकि दीर्घ संधि में आ, ई और उ के बारे में, ठीक है। तो इजीली आप लोग करेंगे, अभी हम प्रैक्टिस करेंगे। इसके बाद आ जाता है यण संधि। अब यण संधि में देखिएगा, थोड़ा इसे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इसमें जब भी यदि ई और ई में दोनों ई लिखी है मैंने, ठीक है, उ दोनों उ ह्रस्व और दीर्घ और री आए, ठीक है, और इनके बाद कोई भी भिन्न स्वर आए तो क्या हो जाएगा, य व र हो जाएगा। अब य का मतलब ये नहीं कि केवल य ही होगा, वो बड़ा या भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, यू भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। सेम सिचुएशन व के साथ होगी और रा में रा और हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगी, गुण संधि, यानी कुल मिला के जब दो वर्ण मिलेंगे तो उनसे य बनेगा, व बनेगा, र बनेगा, ठीक है। इसके इतने भेद मैंने आपको बता दिए हैं कौन कौन से। अगर आपको ज़्यादा ढंग से बताना है, जैसे मैंने आपको कहा कि अ सॉरी ई धन ए मिल गया तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा। तो ये नहीं कि ये जो है ये बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो है, ये नहीं कि आप लोग वेट कर रहे हैं कि बस यह ही इसमें आएगा, इसमें य से रिलेटेड जो भी है ये मात्राएं लगी हुई ये भी बनेंगी। वैसे ही व में होगा, वा, वी, वे, ये सब क्या हो जाएंगे, रा हो जाएंगे। अब ऐसे हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। जैसे हमने कहा अति धन अधिक, तो क्या हो जाएगा, अत्यधिक, ठीक है। तो इसमें क्या मिल रहा है, अति धन अधिक में ई धन अ मिल रहा है, ठीक। तो क्या बन रहा है, य बन रहा है। हमने कहा इति धन आदि, क्या हो जाएगा, इत्यादि, है ना। तो छोटी ई और आ मिल रहा है तो क्या बन रहा है, या बन रहा है। सु धन अच्छ, तो क्या बन जाएगा, स्वच्छ, क्योंकि क्या मिल रहा है, उ धन अ मिल रहा है तो स्वच्छ हो जाएगा। अनु धन एषण, अन्वेषण। अब आप देखिए, आप बोलोगे कि ये तो एक ही मात्रा लगी हुई है तो ये गुण संधि हो जाएगी, बिल्कुल नहीं हो जाएगी, क्योंकि इसमें वर्ण अलग अलग मिल रहे हैं। इसमें क्या मिल रहा है, उ धन ए मिल रहे हैं, तो क्या हो जा रहे हैं ये हमने बताया है वे हो जाएगा, ठीक है। वर्ण भी देखना है कि कौन से स्वर मिल रहे हैं यहाँ पे, तो ये अन्वेषण जो हो जाएगा वो यण संधि का उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। हमने कहा पितृ री धन आज्ञा, आ मिलेंगे तो क्या हो जाएगा, रा हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, पित्राज्ञा, पित्राज्ञा, ठीक है। तो ये हो गया है यण संधि। चलो नंबर पांच पे आ जाएगी अयादि संधि। जब इसमें ए आई ओ औ के बाद कोई भिन्न स्वर आ जाता है तो क्या बन जाते हैं, जैसे अय बन जाता है, आय बन जाता है, आओ, आओ, अवि, आओ, आओ, ठीक है। तो ये क्या है, ये सब ऐसे शब्द हैं जब इनका मेल होता है आपस में, ठीक है। इनके बाद कोई भी भिन्न स्वर आए, मैंने यहाँ पे लिखा है जैसे आ आ रहा है, आ आ रहा है, अ आ रहा है, आ आ रहा है, ई उ अ, ये सबसे क्या होंगे, अलग अलग। तो जब आप शब्दों को पढ़ेंगे तो अपने ही आप ही आपको पता चल रहा है कि किसमें अय बन जा रहा है। जैसे एग्जाम्पल हमने कहा नय धन अन, तो क्या हो जाएगा, नयन हो जाएगा, ठीक है। तो अय बन रहा है, ठीक है। वैसे हमने कहा गै धन अक, तो क्या बन जाएगा, गायक हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही पौ धन अन पावन, पौ धन अन पवन, ठीक है। नय धन अक नायक, तो ये सब क्या हो जाएंगे, अयादि संधि के एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। तो बहुत इजी हैं, हमने पांचों संधि देख ली हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि आखिर जो सन्धि विच्छेद होता है वो क्या होता है, ठीक है, क्योंकि संधि के साथ साथ सन्धि विच्छेद से भी क्वेश्चन आते हैं। जैसे आप देखिए, पहले ये तो आपको पता ही चल चुका है कि संधि किसे कहते हैं, दो ध्वनियों के परस्पर मेल से ही क्या बनता है, संधि बनता है, ठीक है। इसके विपरीत उल्टा अगर हम करेंगे, विपरीत प्रक्रिया में जिसमें ध्वनियों को पुनः अलग-अलग करके संधि से पहले स्थिति में जो रहता था उसे क्या कहते हैं, सन्धि विच्छेद कहते हैं, ठीक है।
अगर हम इसको रिवर्स करते हैं, उदाहरण देखिए, आपने एग्जाम भी दिए होंगे, उसमें पूछा जाता है कि कोई शब्द दिया जाता है उसका सन्धि विच्छेद बताइए। तो हम कुछ उदाहरण देख लेते हैं सन्धि विच्छेद का, यानी उसको अलग अलग करना है। जैसे हमने कहा अत्यंत, तो अत्यंत किससे मिलके बना है, इसका सन्धि विच्छेद क्या हो जाएगा? अतिधन अंत हो जाएगा, ठीक है। वैसे हमने कहा अध्याय, तो अध्याय का क्या हो जाएगा? अधि धन आय, अध्याय, ठीक है। हमने कहा अधिकांश, तो अधिकांश क्या हो जाएगा? अधिक धन अंश, ठीक है, अधिकांश। एक और थोड़ा और एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो हमने कहा उज्जवल, उज्जवल का क्या हो जाएगा? उत धन ज्वल, तो उज्जवल हो जाएगा, ठीक है। हमने कहा उद्यान, तो उद्यान का क्या हो जाएगा? उत धन ज्ञान। ये क्या है? सन्धि विच्छेद है, इनसे मिलके तो बने हैं ये शब्द, तो इसको रिवर्स कर दिया जाता है। उदाहरण में क्या हो जाएगा? उत धन आहरण, ठीक है। हमने कहा दुर्बलता, तो इसमें कौन सी वो हो जाएगी? विसर्ग लग जाएगा, दुर्धन बलता, दुर्बलता, ठीक है। तो पता भी चल रहा है विसर्ग संधि, ठीक है। वैसे हमने कहा पुरस्कार, तो इसमें भी क्या हो जाएगा? पुरह धन कार, पुरस्कार। प्राणी मात्र, तो क्या हो जाएगा? प्राणिन धन मात्र, ठीक है। वैसे ही कह रहे हैं हम लोग क्या है? भूदार, तो इसका सन्धि विच्छेद क्या हो जाएगा? भूधन उदार, ठीक है। तो सन्धि विच्छेद क्या है? जो शब्द दिए गए हैं उनको तोड़ना है, उनको अलग अलग करना है, विच्छेद करना है, तो उसे हम सन्धि विच्छेद कहते हैं, ठीक है। तो ये हमने संधियां देख ली, सन्धि विच्छेद देख लिए। अब हम थोड़ी सी एक्सरसाइज करते हैं इसकी और देख लेते हैं जो हमने पढ़ा है, ठीक है। चलिए मिलान करना है हमें इसमें, आप भी साथ साथ करते रहिए। एक साइड है वर्ग ए और दूसरे साइड वर्ग दो है, और उसको मिलाना है किसमें कौन सी संधि हो, ठीक है। थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करती रहूंगी मैं आपको इसी के साथ। पहला है दीर्घ संधि, ठीक है। दीर्घ संधि में क्या था? आ, ई और उ बन रहा था, ठीक है। तो इसमें दो एग्जाम्पल है दीर्घ संधि के, लेकिन आपके सामने सामने पे आपको दिख रहा है क्या? भानुदय, ठीक है। नेक्स्ट है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि में दो व्यंजनों का मेल और क्या हो जाएगा? सत धन चरित्र, सच्चरित्र, क्या हो जाएगी? व्यंजन संधि। वैसी आ जाती है वृद्धि संधि, और वृद्धि संधि को पहचानिए आप, तो दो मात्राएं लगी हुई है ना ए की, तो क्या हो जाएगा? वृद्धि संधि सदैव, ठीक है। नेक्स्ट है गुण संधि। तो गुण संधि को हम कैसे पहचानेंगे? एक मात्रा लगी है, ठीक है, तो रमेश, ठीक है, गुण संधि आ जाएगी। यण संधि की बात कर लेते हैं तो यण संधि में क्या हो रहा था, य व और रा बन रहा था, ठीक है। तो इसमें देखिए स्वागत सु धन आगत स्वागत क्या बन रहा है, यण संधि का उदाहरण, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है अयादि संधि। तो अयादि संधि क्या हो जाएगा, भावुक हो जाएगा। देखो भौदन अक उक भावुक, ठीक है। वैसे ही हमने कहा विसर्ग संधि, तो इसको आप इजीली पहचान लेंगे, जिसमें विसर्ग का भी प्रयोग होगा, नमस्कार, ठीक है। नेक्स्ट है दीर्घ संधि, तो इसमें देखिए बड़ी ई बन रही है, तो ये क्या हो जाएगी, दीर्घ संधि हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे में इजीली आपको समझ में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। यही हम पढ़ते हुए आ रहे हैं अभी, ठीक है। नेक्स्ट है संधि कितने प्रकार की होती है, तो अगर आप देखेंगे संधि के भेद पूछा गया है, ये नहीं पूछा गया है कि स्वर संधि कितने प्रकार की, सिंपल क्वेश्चन है संधि कितने प्रकार की है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन प्रकार की संधि होती है, ठीक है। अब ऐसा ही क्वेश्चन है कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, तो तब आ जाएगा कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, पांच भेद होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कपीस में कौन सी संधि है, तो बड़ी ई बन रही है कपीस, तो क्या हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है निम्न में कौन स्वर संधि का उदाहरण है, तो स्वर संधि का उदाहरण इनमें से कौन सा है, पवन है, क्या, अयादि संधि, ठीक है। नेक्स्ट है इत्यादि, इत्यादि में सही सन्धि विच्छेद क्या हो जाएगा, इत्यादि का इति धन आदि, इत्यादि, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्याग्रह में कौन सी संधि है, ठीक है, सत्याग्रह में कौन सी संधि है। अब आप देखिए यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करें, आप कहेंगे कि या बना हुआ है तो हम क्या कर देंगे, इसे यण संधि कर देंगे, बिल्कुल नहीं, सत्यधन आग्रह है, ठीक है, अ और आ मिल रहे हैं, तो ये कौन सी संधि का था, दीर्घ संधि का था, ऐसे वर्ण और दीर्घ आ बन रहा है, तो उदाहरण एग्जाम्पल सॉरी आंसर क्या हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगा, ठीक है। तो सत्याग्रह में दीर्घ संधि। नेक्स्ट है व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है, ठीक है, कई बार क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, व्यर्थ में क्या है, ई धन अ है, क्योंकि क्या हो जाता है, वी धन अर्थ हो जाता है व्यर्थ, ठीक है। और संधि कौन सी हो जाएगी, यण संधि हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकेषणा में कौन सी संधि है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगी, दो मात्राएं लगी हैं और राइट आंसर क्या हो जाएगा, वृद्धि संधि हो जाएगी, ठीक है। चलिए दसवां क्वेश्चन है महोत्सव का सही सन्धि विच्छेद क्या होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, महोत्सव हो जाएगा। और संधि की बात करेंगे तो कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि हो जाएगी। और मैंने आपको बताया था जैसे देखो आ धन उ मिलकर क्या बनाएंगे, ओ बनाएंगे, ठीक है।
तो महोत्सव में कौन सी संधि हो जाएगी? ओ की मात्रा लगी हुई है तो गुण संधि हो जाएगी और सन्धि विच्छेद महाधन उत्सव हो जाएगा, ठीक है। तो ये है संधि से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पूरा संधि का टॉपिक है। और आप लोग देखिएगा कि गुण संधि और यण संधि में क्या अंतर है, क्योंकि दोनों में कई बार एक ही मात्रा लगी होती है, लेकिन अंतर मैंने आपको बताया है कि अंतर क्या है कि कौन-कौन से वर्ण मिल रहे हैं, उनके मेल से क्या परिवर्तन, क्या विकार हो रहा है, क्या चेंज हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग देखी जाती है कौन सी संधि है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। संधि आप पढ़िए, ढंग से पढ़िएगा, अगर समझ में नहीं आएगा बार-बार वीडियो को रिवाइज करके देख सकते हैं आप लोग। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।